Welcome back guys, मैं हूं आपका fitness coach Asif Khan. सो आ चुके अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर। अच्छा, एक चीज़ कहना चाहूँगा आप सभी को, जैसे पता है कि हमारा चैप्टर थर्ड चल रहा है, strength training, programming and progression, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर आप सभी जानते हैं मैंने काफ़ी टॉपिक्स पढ़ा दिए हैं जिसके अंदर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आते हैं। अच्छा, एक चीज़ और कहना चाहूँगा, जो लोग पहली बार इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो उनको बस ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्या चल रहा है, ठीक है। तो मैं आपको बस ये कहना चाहूँगा, आप एक काम करो, पहले इस वीडियो को वॉच कर लो पूरी तरीके से, और अगर अच्छा लगे, ठीक है, तो बस यही कहूँगा, अगर fitness में करियर बनाना है या Personal Trainer बनना है या न्यूट्रिशनिस्ट बनना है तो जाकर एक बार प्लेलिस्ट चेक कर लेना, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। और बस ये समझ लीजिए, अगर आपकी जो नीड है ना, जो अगर आप अगर आप चाहते हो fitness में करियर बनाना, तो ये चैनल आपके लिए बेस्ट है। एक बार बस जाके प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करना, और अदर वीडियोस अगर आप देखना चाहो तो वो भी वॉच कर सकते हो अपनी नॉलेज को अपग्रेड करने के लिए, ठीक है। तो मैं शुरू करता हूँ। देखो, आज की जो क्लास होने वाली है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसका दो रीज़न है। पहला रीज़न ये कि एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन ये, दूसरा रीज़न ये कि जो हमारी वर्कआउट है, हमारे वर्कआउट बेसिकली जो हम करते हैं उसका वर्कआउट का जो पैटर्न है, अपना वर्कआउट डिज़ाइन किस तरीके से करना है, किस बिहाफ पे करना है, क्या टेक्निक्स लगानी है, वो सब चीज़ सी, वो सब चीज़ सीखेंगे हम इसके अंदर। देखो, एक चीज़ समझाता हूँ मैं आपको। आपको बहुत लोगों को ये लग रहा होगा कि यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे बाइसेप को करने की कौन कौन सी एक्सरसाइज हो सकती है, ये सब चीज़ें कि एक बाइसेप को इस तरह बाइसेप ट्रेन करना तो एक्सरसाइज कर लो, या एक्सरसाइज कर लो, ऐसे कर लो, ये कर लो। इसमें ये नहीं होने वाला, इसमें इससे एडवांस होने वाला है। मैं बताता हूँ कैसे। देखो, एक्चुअली होता क्या है, जब हम वर्कआउट करते हैं तो हमें सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या चीज़ आती है, हमारे दिमाग में सबसे पहले एक चीज़ ये आती है कि जब हम वर्कआउट करने वाले हैं उस पर्टिकुलर जो मसल है उसको हमें सबसे पहले वार्म अप करना पड़ता है। तो वार्म अप और एक लास्ट एक वर्ड होता है कूल डाउन, जो कि बहुत से लोग जानते नहीं है। तो हमेशा याद रखना, एक प्रोफेशनल की पहचान है, जो भी जब भी वो प्रोफेशनल ट्रेनर अपने क्लाइंट को वर्कआउट करेगा या खुद वर्कआउट करेगा तो हमेशा एक 15 मिनट्स का वार्म अप करेगा और सेम 15 टू 20 मिनट्स का कूल डाउन करेगा। तो बेसिकली वार्म अप और कूल डाउन ये अलग पार्ट है, इसको हम बाद में समझेंगे। बट जो उसके मीट का पोर्शन आ जाता है जिसके अंदर हम बोलते हैं अपना ट्रेनिंग के बारे, एक्सरसाइज के बारे में, तो उसके अंदर देखो एक्सरसाइज सिलेक्शन एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलो मुझे आज चेस्ट करनी है, तो मुझे ये तो पता होना चाहिए मुझे कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी है, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी चीज़ है, ठीक है। एक्सरसाइज सिलेक्शन ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मोस्ट ऑफ लोग जिम्स के अंदर हम सेम एक्सरसाइजेस करते हैं, बट फिर भी आपने देखा होगा कि कुछ लोग अच्छे रिजल्ट गेन कर लेते हैं और कुछ लोग बहुत कम रिजल्ट गेन कर पाते हैं। तो कहने का मतलब सिंपल सा है, क्या यहाँ पे जेनेटिक फैक्टर आता है? हाँ, जेनेटिक फैक्टर है, बट यहाँ पे एक और फैक्टर जो कि है हमारे ट्रेनिंग टेक्निक्स, ठीक है, ट्रेनिंग करने का तरीका। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊँ तो मेरी जब जर्नी की मैंने अपनी शुरुआत करी थी तो मुझे बहुत सारी चीज़ें एक्चुअली होता क्या, हम ना गलती करके जब सीखते हैं ना तो एक तो उसमें हमारा टाइम वेस्ट होता है, ठीक है, बट हम सीख तो जाते ही हैं।
तो कोशिश क्या करो कि गलती बिना गलती करे सीखो। तो मैंने क्या किया, जब मैंने शुरू किया तो मैंने, मुझे कोई सिखाने वाला कोई नहीं था, बस यूट्यूब था मेरे पास, ठीक है। तो मैंने यूट्यूब के थ्रू चीज़ों को समझा, ठीक है। तो बहुत सारी गलतियाँ करी, मिस्टेक्स करी, ठीक है, वर्कआउट में खासकर। बट धीरे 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 समझ में आने लगे कि क्या चीज़ है, कैसे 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 चलना है। तो वही चीज़ आज आपको बताने वाला हूँ। बस एक चीज़ याद रखना, जो मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ ये आपके लाइफ टाइम काम आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कुछ ये कह सकते हो, अगर आपका फिटनेस में अगर आपको सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के लिए पढ़ना है, समझना, तो ये वाली क्लास बहुत अच्छी होने वाली है। तो देखो आज का जो टॉपिक है, सबसे पहले आपको शुरू करता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा रिलेशन, ठीक है, रिलेशन बिटवीन, मैं शॉर्ट में लिखूंगा सारी चीज़ें, किसमें, स्ट्रेंथ, ठीक है, स्ट्रेंथ यहाँ पे लिख देता हूँ, स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, और एक और वर्ड आता है पावर। अब देखो आप में से बहुत से लोग हैं जो एक चीज़ तो जानते हैं, जिन्होंने ये वर्ड सुना होगा, सबसे बेसिक वर्ड जिसे बोलते हैं हम स्ट्रेंथ। तो स्ट्रेंथ तो हम सभी जानते हैं, बट इसका एक्चुअल डेफिनेशन क्या है वो हम भी समझेंगे। एंड्योरेंस क्या होता है, एंड्योरेंस को एक, एक वर्ड में हम कॉमन लैंग्वेज स्टेमिना भी बोलते हैं, ठीक है। पावर, पावर आप सबने सुना है, बट यहाँ पर जो पावर की बात करने वाले हैं उसका मतलब क्या है। तो देखो पहले मैं इन तीनों को समझाता हूँ, उनके बीच का रिलेशन बताऊंगा आपको। देखो ये याद रखना, किसी भी स्ट्रेंथ ट्रेनिंग और किसी भी रेजिस्टेंस ट्रेनिंग प्रोग्राम का, ठीक है, जो बेस होता है वो आपका होता है स्ट्रेंथ। रीज़न बताता हूँ आपको क्यों। देखो आपका अगर हम बात कर रहे हैं रेजिस्टेंस ट्रेनिंग या जनरल लाइफ के अंदर भी आप ऐसी एक्टिविटीज़ करते हो, मोस्ट ऑफ एक्टिविटीज जिसके अंदर आपकी स्ट्रेंथ ज़्यादा काम आती है, ठीक है। उसके बाद आपकी एंड्योरेंस, पावर बहुत कम आती है। स्ट्रेंथ एग्जांपल के तौर पे मान लो आपको घर में कुछ चीज़ उठा के रखनी है, कुछ सामान इधर से उधर रखना है, तो वहाँ पे आप स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करते हो। आप रोज़ बारह बारह पंद्रह पंद्रह किलोमीटर तो भागते नहीं हो, कुछ इंसान होंगे जो इस ये काम करते होंगे। तो मतलब कहने का मतलब क्या, डिफरेंस समझना मेन इंपॉर्टेंट कि इसमें डिफरेंस क्या है। बट ये आपको मैं बता रहा हूँ, जो स्ट्रेंथ है वो आपका रेजिस्टेंस ट्रेनिंग का बिल्कुल बेस है, ठीक है। अब स्ट्रेंथ को अगर हम समझाएं, डिफाइन करें, तो देखो ऐसे समझो, मैं यहाँ पे लिख के समझाता हूँ आपको कुछ इस तरीके से। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है आपका स्ट्रेंथ। तो स्ट्रेंथ का मतलब है क्या? देखो स्ट्रेंथ का मतलब क्या है, जब आप कोई वेट लिफ्ट कर रहे हो और जब आपने एक अपनी कैपेसिटी के हिसाब से आपने एक वेट लिफ्ट किया, ठीक है, और उस वेट से आपने, या कह सकता हूँ कोई गिवन रेजिस्टेंस दिया गया, ठीक है, आपको एक गिवन रेजिस्टेंस दिया गया, रेजिस्टेंस का मतलब समझ लो सिंपल सा वेट, आपको एक गिवन रेजिस्टेंस दिया गया या बोल लो वेट दिया गया, ठीक है, और उस वेट से आपने क्या करा, उस वेट से आपने एक रैप परफॉर्म किया। क्या रैप परफॉर्म किया? एक रैप परफॉर्म कर पाए, वो भी किससे, कंप्लीट आपका रेंज ऑफ मोशन था, कंप्लीट रेंज ऑफ मोशन था, साथ में गुड टेक्निक के। मतलब समझ लेते हैं एक बार।
देखो मतलब क्या है, मैंने कहा स्ट्रेंथ को समझा रहा हूँ मैं आपको, स्ट्रेंथ का मतलब है क्या। तो मैंने कहा मैंने या आपने किसी ने भी आपको एक गिवन रेजिस्टेंस दिया गया, मतलब कि एक वेट दिया गया, ठीक है, और आपसे कहा कि इसको लिफ्ट करो, ठीक है, इससे रिपीटेशन परफॉर्म करो। तो आपने क्या देखा, आपने उस गिवन रेजिस्टेंस से एक रैप कर पाए, क्या कर पाए, वन रैप कर पाए, तो उसको हमने बोलते हैं वन रैप मैक्स, मतलब आपने एक ही रैप कर पाए, उसको बोलते हैं वन रैप मैक्स। तो कहने का मतलब क्या है, किसी भी गिवन रेजिस्टेंस से जब आप एक रैप कर पाते हो तो वो आपका वन रैप मैक्स होता है। तो बेसिकली स्ट्रेंथ है क्या भाई, किसी भी गिवन रेजिस्टेंस को एक बार लिफ्ट करना, ये एक बार लिफ्ट करने की कैपेसिटी को बोलते हैं स्ट्रेंथ। तो एग्जाम्पल के तौर पे कोई बंदा है वो हंड्रेड के जी की स्क्वाट से एक रैप कर पाता है, इसका मतलब क्या है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो उसकी उस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उस एक्सरसाइज के अंदर वो एक रैप कर पा रहा है, तो उसको हम बोलते हैं वन रैप मैक्स। तो उसकी वो स्ट्रेंथ को डिफाइन कर रहा है, किसी वेट को, किसी भी वेट को एक बार लिफ्ट करना या कर पाना, उसको बोलते हैं स्ट्रेंथ। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। इसी तरीके से एंड्योरेंस समझ लो। एंड्योरेंस, तो एंड्योरेंस का मतलब क्या होता है, देखो एंड्योरेंस का मतलब होता है कि किसी भी गिवन वेट से, किसी भी गिवन रेजिस्टेंस या वेट से, गिवन मतलब दिया गया रेजिस्टेंस या बोल दो वेट से, ठीक है, एक से ज़्यादा रिपीटेशन परफॉर्म करना, किसने, एक से ज़्यादा रिपीटेशन परफॉर्म करना, उसको हम बोल देते हैं आपकी एंड्योरेंस। तो एग्जाम्पल के तौर पर आपको कोई वेट दिया गया, आपसे कहा उसको इससे maximum number, number of repetition perform करो, तो आपने क्या देखा, आपने उससे पाँच छः सात आठ दस पंद्रह रिपीटेशन परफॉर्म कर दिए, तो वो आपकी थी एंड्योरेंस। तो किसी भी गिवन वेट या गिवन रेजिस्टेंस से maximum number of repetition perform करना, उसको बोलते हैं आपका एंड्योरेंस। इसी तरीके से किसी गिवन रेजिस्टेंस या वेट से एटलीस्ट वन रैप करना, उसे बोलते हैं आपकी स्ट्रेंथ, या बोल उसी उस स्ट्रेंथ को हम काउंट करते हैं वन रैप मैक्स में। तो जब आपने सुना भी हम जिम के अंदर अपना वन रैप मैक्स निकालते हैं बेंच में, स्क्वाट्स में, ठीक है, तो वन रैप मैक्स क्या है, वहाँ पर अपनी स्ट्रेंथ चेक कर रहे हो। तो आपको इतनी बात तो समझ में आ गई, ठीक है। इसमें रिलेशन अभी समझाऊंगा, बट उससे पहले आपको पावर समझनी पड़ेगी। तो पावर समझाने से पहले आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, पावर का मतलब है क्या। देखो पावर, सबसे पहले पावर को आप ऐसे डिफाइन कर सकते हो, ठीक है, <clears throat> ऐसे समझो, देखो किसी मतलब एग्जाम्पल किसी भी पर्टिकुलर वेट को, ठीक है, वेट को, ठीक है, उसको लिफ्ट कर रहे हो आप, ठीक है, मतलब कि उसको लिफ्ट करने का आपको क्या चाहिए, स्ट्रेंथ चाहिए, ठीक है, स्ट्रेंथ। तो किसी भी वेट को आप लिफ्ट कर रहे हो क्या, मैक्सिमम स्पीड से, किससे, मैक्सिमम स्पीड से, ठीक है, मैक्सिमम स्पीड या मैक्सिमम मूवमेंट से, मैं स्पीड लिख देता हूँ, तो वहां से जो आउटपुट निकल के आएगा वो होगा आपका पावर, ठीक है। मतलब कि आप ऐसे भी कह सकते हो कि आप जो काम कर, आप ऐसा समझ लो जो आपको वेट दिया गया है, ठीक है, जो आपको वेट दिया गया है उसको आप जितनी ज़्यादा स्पीड से मूव कर पाओगे, ठीक है, वहाँ पर आपकी पता चलेगी पावर। बहुत सिंपल, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। किसी भी वेट को आप जितनी ज़्यादा स्पीड से परफॉर्म मूव कर पाओगे उसको बोलेंगे पावर, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान के चले एक बॉल है, अब मैं एक बॉल को थ्रो कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो भी एक रेजिस्टेंस ही है मेरे लिए, तो उस बॉल को मैं जितनी तेज़ थ्रो करूँगा वो मेरी उस वो वो उसको मैं कर पाऊँगा जब मेरे पास जितनी उतनी ज़्यादा पावर होगी। तो स्ट्रेंथ बेसिकली आउटपुट है आपका, स्पीड के साथ जो निकल के आता है वो आपकी पावर होती है। मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को कितनी तेज़ मूव कर रहे हो वो आपकी, उससे आपकी पता चलती है पावर, ठीक है। स्पीड को, मतलब किसी भी गिवन रेजिस्टेंस को कितनी तेज़ आप मूव कर पा रहे हो, ठीक है। तो अब इसका इस्तेमाल कहाँ होता है? देखो स्ट्रेंथ का इस्तेमाल हम लोग ज़्यादातर करते हैं, एंड्योरेंस का इस्तेमाल करते हैं, बट पावर का इस्तेमाल कब करते हैं? देखो अगर मैं बात करता हूँ स्ट्रेंथ का इस्तेमाल, तो स्ट्रेंथ का इस्तेमाल हम अपनी जनरल लाइफ के अंदर करते हैं, ठीक है, और अपना एंड्योरेंस का इस्तेमाल भी हम अपनी जनरल लाइफ के अंदर करते हैं। तो मैं लिख देता हूँ स्ट्रेंथ का हम करते हैं अपनी ए डी एल, मतलब डेली एक्टिविटी ऑफ लिविंग को करने में, इसको भी डेली ए डी एल के अंदर करते हैं, ठीक है। और इसको हम अपने किसी स्पोर्ट्स में भी कर सकते हैं दोनों को, ठीक है, किसी स्पोर्ट्स में भी कर सकते हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स में और स्पोर्ट्स में, बट जनरली हम पावर का इस्तेमाल करते हैं कि स्पोर्ट्स के अंदर, ठीक है, जहाँ पर हमें मैक्सिमम आउटपुट चाहिए होता है, ठीक है, मैक्सिमम आउटपुट निकालने के लिए हम पावर का इस्तेमाल करते हैं। मतलब कि स्ट्रेंथ और स्पीड का जो कॉम्बिनेशन निकल के आता है उसे हमारा, हाँ, उससे उसे बोल सकते हो आप पावर, ठीक है। तो पावर को इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो कि किसी भी गिवन वेट को आप कितनी तेजी से मूव कर पा रहे हो उसको बोल दिया आपने पावर। अब ऐसे समझा, अब इनके बीच का रिलेशनशिप समझ लो। देखो अगर मान के चलो, ठीक है, कोई बात करता है जब हम स्ट्रेंथ की, तो स्ट्रेंथ का बिल्कुल जो बेस है, ठीक है, स्ट्रेंथ खुद खुद एक बेस है, ठीक है, बट अगर आपको अगर स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो आपको अपनी एंड्योरेंस पे भी काम करना पड़ेगा। तो बेसिक सबसे पहले आपकी एंड्योरेंस अच्छी होनी चाहिए, उसके बाद आपकी स्ट्रेंथ बिल्ड होगी और उसके बाद आपकी पावर बिल्ड होगी। तो ये आपस में इंटरकनेक्टेड है। तो अगर आपके अंदर एंड्योरेंस नहीं है तो स्ट्रेंथ भी अच्छी नहीं हो पाएगी, और स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है तो पावर भी जनरेट नहीं कर पाओगे, या कह सकते हो स्ट्रेंथ एक बेस है। तो इसका मतलब क्या है, ये आपस में क्या है, सब इंटरकनेक्टेड है। अब यहाँ पर कुछ टर्म्स आती हैं, उस टर्म्स को समझ लेते हैं। अच्छा एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ये जो क्लास है, ये जो पूरा पार्ट है, इस पूरा जो टॉपिक है, ये आपको छोटे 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 पार्ट्स में, या कह सकते हो छोटे तो नहीं बोलूँगा, बट ये है कि पार्ट्स में मिलेंगे, क्योंकि ये ना क्लासेस लंबी होंगी इस टॉपिक की, और मैं चाहता हूँ उसको अच्छे से आपको समझाऊँ। तो आपको हो सकता है मैं जो इस क्लास को आगे कंटिन्यू करूँ, बट आपका इसका अगला पार्ट आपको बाद में दिखाई दे, ठीक है। अब।